सत श्री अकाल, आदाब और सभी भारतवासी को मेरा नमस्कार। मैं हूं DR NAVNEET KALRA, फर्जी डॉक्टर नहीं हूं, असली डॉक्टर हूं। लेकिन आज का टॉपिक ही यही है। टॉपिक ना बहुत ही, आ, आज का टॉपिक बहुत ही सीरियस टॉपिक है और आपको पूरा वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि ये टॉपिक है फर्जी डॉक्टर्स के ऊपर, फर्जीवाड़ा जो हिंदुस्तान में चलता है और चलता आया और चलता रहेगा शायद, मुझे ऐसा लग रहा है। हालांकि पकड़े जाते हैं डॉक्टर हर साल। और बात करूंगा, अ, कैसे आप पता लगाएं कि ये डॉक्टर फर्जी हो सकता है, क्योंकि आपके लिए बहुत ज़रूरी है भाई, तुम्हारी सेहत का ख्याल है, एक इंसान की ज़िंदगी का सवाल है। 2018 अप्रैल की बात है, महाराष्ट्र मेडिकल काउंसिल ने 20 स्पेशलिस्ट डॉक्टर को पकड़ा जो स्पेशलिस्ट नहीं थे। अ, होता क्या है, एमबीबीएस करने के बाद हमें एमडी की डिग्री मिलती है और जो लोग एमडी नहीं कर पाते वो डिप्लोमा कर लेते हैं। एमडी 3 साल की होती है, डिप्लोमा 2 साल का होता है। ये मेडिकल कॉलेज भी देता है और ये डिप्लोमा कुछ बड़े-बड़े हॉस्पिटल भी देते हैं, जैसे हमारे यहाँ गंगाराम हॉस्पिटल हो गया, अपोलो हो गया, वहाँ पे भी एक डिप्लोमा कोर्सेज मिलते हैं specialist as a super specialist. तो ये जो डॉक्टर पकड़े गए, इन्होंने एमबीबीएस तो किया हुआ था, लेकिन इन्होंने उसमें एडमिशन लिया, अ, डिप्लोमा कोर्स में, लेकिन ये पास नहीं कर पाए, इनके पास डिग्रियाँ नहीं थी, तो इसलिए ये सस्पेंड कर दिए गए 1 से 5 साल के लिए। क्योंकि अगर आप पास ही नहीं कर पाए, तो आपके पास डिग्री नहीं है, भले ही आपने एडमिशन लिया, तो आप कैसे प्रैक्टिस कर सकते हो। एमबीबीएस थे ये, तो इनका कहना था जी वहाँ तो, अ, इतना, अ, फर्जीवाड़ा है जी, हमें डिग्री दी नहीं उन्होंने, उन्हें बोला पैसे दो तो हम आपको डिग्री देंगे। उनका अपनी ये तर्क, तर्क था। तो वो एक अलग किस्सा हो गया, उस पर अलग से जांच होनी चाहिए कि ऐसा कैसा करप्शन तो हर जगह पे है, सही में हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन डिग्री नहीं मिली फिर भी आप स्पेशलिस्ट की तरह प्रैक्टिस कैसे कर सकते हो, ये तो सवाल है। दूसरा, एक फेक मेडिकल कॉलेज पकड़ा गया अभी रायपुर में, जहाँ पे ऑल्टरनेटिव मेडिकल कॉलेज के नाम से था और फर्जी डिग्रियाँ दे रहे थे ये लोग, एमबीबीएस की और बीएमएस की। बाहर के लोगों से, अ, कंट्री से लोग आते थे, इनसे डिग्रियाँ लेके चले जाते थे, इंडिया के भी जाते थे। और एक फे-, फेक मेडिकल काउंसिल ही खुली हुई है, ऑल्टरनेटिव मेडिकल काउंसिल। अब ये कौन सी काउंसिल है भाई, इन्होंने अपने ही धंधा शुरू कर रखा था, ये भी फेक डिग्रियां बांट रहे थे सबको, एमबीबीएस की डिग्रियां ऑल्टरनेटिव मेडिकल काउंसिल के नाम से। अब बताता हूँ, एक डॉक्टर और पकड़े गए, आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आपको पता चल जाए कि असलियत क्या है। एक डॉक्टर और पकड़े गए जो कि एमबीबीएस की डिग्री थी और जॉब कर रहे थे किसी हॉस्पिटल में, काफ़ी लोगों का इलाज भी कर चुके थे, लाख रुपए से ऊपर उनकी सैलरी थी। इनको क्या हुआ, ये महाशय एक ट्रेन में जा रहे थे, वहाँ किसी डॉक्टर की डिग्री रह गई, गुम हो गई, तो इनको मिल गई। बजाय इसके कि वो पुलिस में देते, इन्होंने अपना फोटो चिपकाई और चल दिए प्रैक्टिस करने, और सालों तक प्रैक्टिस करते रहे। कितने लोगों का ये <clears throat> <clears throat> इलाज भी कर चुके थे, सोचो ये भी पकड़े गए। तो ये भी होता है कि डिग्रियां चोरी कर ली जाती हैं, डिग्रियां फेक बना ली जाती हैं, सब पता है आपको। और नंबर अगर आपको पता चल गया रजिस्ट्रेशन नंबर, जैसे कि मेरे से किसी ने पूछा था एक दिन, यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है, आप तो फर्जी लगते हो, मैं तभी समझ गया था भाई ये कोई कलाकार है। तो सभी डॉक्टर से बोलूँगा भाई अपना रजिस्ट्रेशन नंबर हर किसी को ना बताएं, ठीक है। अब बताना क्या, अब लिखना तो पड़ता ही है हमें अपने उस पर रजिस्ट्रेशन नंबर अपने पर्चे पे लिखना पड़ता है प्रिस्क्रिप्शन के ऊपर। तो मैं बात करूंगा आज कुछ और डिग्रियों की जो आपको पता होना चाहिए। एक डिग्री होती है एमडी फिजिशियन, एमडी फिजिशियन ये डिग्री होती है। अभी मैं अपना रिन्यूअल के लिए गया था, अपना एक डीएमसी सर्टिफिकेट होता है हमारा दिल्ली मेडिकल काउंसिल से, तो उसमें नीचे नीचे बड़ा बड़ा लिखा हुआ था डी की MD physician is equivalent to MBBS degree. मतलब एमडी फिजिशियन कोई स्पेशलिस्ट नहीं होता। पूरे दिल्ली में भी हमारे काफ़ी डॉक्टर हैं जो रशिया से पास आउट होके आए हैं या कहीं दूसरे कंट्री से। वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे एमबीबीएस को एमडी फिजिशियन बोलते हैं। तो ये सिंपल एमबीबीएस डॉक्टर ही हैं भाई, एमडी फिजिशियन जो लिखते हैं, एमडी ब्रैकेट में फिजिशियन, ये कोई स्पेशलिस्ट नहीं है। अगर एज ए स्पेशलिस्ट सोच के आप इनके पास जा रहे हैं तो ये आपकी गलती है, क्योंकि एमडी के ब्रैकेट में अगर लिखा होगा, पहले तो एमबीबीएस लिखा होगा, चलो एमबीबीएस नहीं भी लिखा है, एमडी की ब्रैकेट में लिखा होता है एमडी मेडिसिन, जैसे मैंने करा हुआ है, मैं फिजिशियन हूँ, स्पेशलिस्ट हूँ, एमडी पीडियाट्रिक बच्चों वाला डॉक्टर, एमडी सेक्रेटरी मानसिक रोग विशेषज्ञ, एमएस सर्जरी, तो ब्रैकेट में लिखा होता है सबका। इवन डीएनबी भी डिप्लोमा भी करेगा तो उसके ब्रैकेट में भी कुछ लिखा होगा। तो एमडी फिजिशियन कोई स्पेशलिस्ट नहीं होते, सिंपल एमबीबीएस डॉक्टर होते हैं। और एक फ्रॉड और है, <laughs> ये मतलब दिमाग कितना है भाई हमारे हिंदुस्तानियों में। एक बंदे ने लिखा है एमडीयू, मैंने कहा ये क्या भाई, पता चला उन्होंने रोहतक से एमबीबीएस किया था, तो उस रोहतक का नाम है Maharshi Dayanand university, university of Rohtak, MDU हो गया ना, महर्षि दयानंद, ये भी देखो। और एक बंगाली डॉक्टर, हम <laughs> इनको तो छोड़ ही दो यार, ये गली मोहल्लों में जो बंगाली डॉक्टर है ना, ये बस समझ में आज तक ये नहीं है कि बंगाली क्यों लिखते हैं, बंगाली होना क्या बड़ा स्टेटस होता है इनके लिए। नासूर भगंदर का इलाज, गारंटी शुदा फलाना, तो इनको छोड़ दो, ये तो अलग कहानी है। लेकिन एक लोग होते हैं एमडी जो लिखते हैं और ब्रैकेट में कुछ भी नहीं लिखा होता, ये सबसे खतरनाक है। सबसे खतरनाक ये है जो एमडी लिखते हैं, ना एमबीबीएस लिखते हैं ना कुछ, सिर्फ एमडी लिख के छोड़ देते हैं, वो होते हैं मेडिकल डायरेक्टर। आप सोचते हो ये एमडी हैं, वो अपना एक हॉस्पिटल खोल लेते हैं, एमडी के नाम अपना एम मेडिकल डायरेक्टर लिख दिया और प्रैक्टिस भी कर रहे होते हैं। नीचे स्पेशलिस्ट के नाम लिखे होते हैं जो ऑन कॉल होते हैं, इनके यहाँ नहीं होते, उनकी डिग्रियों के नाम होते हैं। अपना प्रैक्टिस ये बंदा कर रहा होता है। हमारे यहाँ भी एक डायबिटोलॉजिस्ट है बहुत महान, जिनके पास डिग्री नहीं है। अब सरकार को पता होगा नहीं होगा, ऐसा कैसे हो सकता है? उस एरिया में जो इंस्पेक्टर जाता है उसको पता ना हो कि ये फेक डिग्री वाला है, लेकिन एक्शन कौन लेता है? कोई भी नहीं लेता। होता है एक्शन, पता नहीं, मतलब हज़ारों में से कुछ पे होता होगा। ये कैसे बच जाते हैं, मैं तो समझ से बाहर है भाई। चलो ये था, तो ब्रैकेट में जरूर देखना भाई, एमडी की ब्रैकेट में कोई लिखा है नहीं लिखा। अभी एक गाइनी वाली थी, मैं उनको, मैं भी पेशेंट रेफर करता था, मुझे बाद में पता चला भाई वो तो एमडी गाइनी नहीं थी, वो एमडी एनाटॉमी किया हुआ था, एनाटॉमी फिजियोलॉजी किया हुआ था, वो खाली एमडी लिखा हुआ था उन्होंने। करा किसी में है, प्रैक्टिस किसी और की हो रही है, करा एनाटॉमी में है, प्रैक्टिस करनी है एज ए गायनेकोलॉजिस्ट।
यार भाई हम डॉक्टर को भी देख लेना चाहिए, हम जिसको रेफर कर रहे हैं उसके बाद डिग्री है नहीं है। <laughs> अगर हमें नहीं पता चलेगा तो मरीज को क्या खाक पता चलेगा कि ये फर्जी डॉक्टर है। जैसे मैं <laughs> मैं तो एक्सेप्शन हूँ, मैं उन लोगों में से हूँ जिसके पास डिग्रियाँ सब है और लगता नहीं है। मेरी किस्मत इतनी ख़राब है यार, मैं क्या करूँ। पहला डॉक्टर होगा हिंदुस्तान का जो डॉक्टर होकर डॉक्टर नहीं लगता, क्या करूँ, स्टाइल ऐसा भगवान ने शक्ल सूरत ऐसी दे दी, ऊपर से स्टाइल इतना मारता हूँ मैं, जीन्स पहन के रखता हूँ, क्या करूँ यार, मेरे फ़ोन चोरी हो गिर जाते हैं, मैं जीन्स ना, एक फ़ोन इधर होता है एक फ़ोन इधर होता है, अगर मैं ये ना पहनूँ मेरा ट्राउज़र में से फ़ोन दो बार गिर चुके हैं। लोग सोचते हैं बंदा जीन्स क्यों पहनता है, अबे भाई आसानी होती है, थोड़ा स्पोर्ट्स शू पहनता हूँ तो मैं अब ट्राउज़र के साथ स्पोर्ट्स शू नहीं पहन सकता हूँ, मैं डॉक्टर नहीं लगता तो मैं नहीं लगता, मैं क्या करूँ। कभी तू डॉक्टर लगता है, कभी तू एक्टर लगता है, कभी तू जोकर लगता है, अबे जो भी लगता हूँ भाई, काम अच्छा कर रहा हूँ। और चलो चलता हूँ, शुभ आती शबा खैर। आप भी इन फर्जी डॉक्टर से सावधान रहिएगा, सही बता रहा हूँ, पढ़ लिया करना, ब्रैकेट में लिखा क्या है, ये ब्रैकेट बहुत इंपॉर्टेंट है, <laughs> एमडी के पीछे जो ब्रैकेट लिखा होता है। शुभ रात्रि, शबा खैर। अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर देना यार, तुम सब्सक्राइब नहीं करते मुझे, कुछ मांगना तो मेरा भी अधिकार है ना। और हैप्पी क्रिसमस, हैप्पी हैप्पी नहीं, क्रिसमस दी लख लख बधाइयाँ। पंजाबी हाँ यार, पंजाबी विच यही बोलते हैं, लख लख बधाइयाँ क्रिसमस दी। Merry Christmas to you, merry Christmas to you, bye.